आज हम बनाने वाले है वेज पुलाव बहारा कैसे बनता है यह हम देख लेते हैं क्या-क्या चाहिए हमें इसके लिए वेज पुलाव बहारा के लिए क्या-क्या चाहिए हम देख लेते हैं बहुत सारे वेज़ीज चाहिए हमें हमने क्या-क्या लिया है कैप्सिक लिया है कैरट लिया है चोटे-बम आनियन लिया है कैबेच लिया है पत्ताबु भी Рाइस, मेने फुल्ली डण रैस लिया है देखिए एकदम फलफी एक के साथ एक लग नहीं रहा है ऐसे टाइप के हमने राइस लिये है यहाँ पे खरे निसाले लिया है हमने सुखी लाल मिर्च, तेज पत्ता, यहाँ पे जीरा लिया है, ब्लैक पेपर ले लिया है यहाँ पर हमने दालचीनी लिया है, स्टार फूल लिया है, जावित्री लिया है, और हमने लिया है, ब्लाक कार्डमम, ग्रीन कार्डमम, ग्रीन इलाइची और ब्लाक इलाइची ले लिया है, और यहाँ पर जो हमारा बहारा बनाने का सीक्रेट इंग्रीडियन्ट है, यह है और केवरा वाटर, आपको ये कोई भी शॉप में मिल जाएगा, ग्रॉसरी शॉप में, ये आप लाके छोटा सा रख सकते हैं, ये खाने में बहुत अच्छा लगता है, जब फ्लेवर के लिए बहुत जाद ही यूज होता है, और रेस्टोरेंट मेटिरियल है कम्प्लेटी, क में टेबल स्पून घी भी डाल दिया, टी स्पून घी भी डाल दिया मैंने, आप टेबल स्पून भी यूज कर सकते हैं, अगर आपको घी लेखें, पुलाव पसंद है तो, गरम होने के लिए रख देते हैं पूरा सा, बहुत जादा गरम नहीं करना है, तो घी जलने का चा अगर गरम हो जाए, तो हम इसमें डाल देंगे शाही जीरा, आपके पास अगर शाही जीरा ना हो तो आप नॉमल जीरा भी यूज कर सकते हैं, शाही जीरा देने से इसका जो फ्लेवर है वो बहुत फ्रैग्नेंस जो है वो बहुत अच्छा आजा आन लफता है, हमने लाइची और ब्लाक इलाइची डाल दिया है, स्टार पूल डाल दिया है, डाल चीनी, जावेक्षरी, ब्लाक टेपर, काली मिरी, तेज पत्ता डाल देते हैं, और इसमें हम सुखी मेर्ची जो हमने लेती वो डाल देते हैं इसको फोर अटबे बर्ड़ेते हैं, जिसके पेल में ये सारे खरे मसाले के इसका फ्लेवर आजाएगा, तो ये हमारा राइस है, वो बहुत फ्लेवर्ड वाला राइस बनेगा, इसमें हम अभी हमारा डाल देंगे लस्टन, अब रख, इसके हम फोरा बे, कोटे कर लेते हैं, तो हम इसमें जो हमारे वेगी है, वो डाल देंगे, ये दस्ते तंगा सकें, हमें कोटे कर लेना है, तो हम वेगी जाए खरेते हैं, पत्का जोबी, फूल भोवी मैंने लिखाया नहीं था, पहले आप के फूल भोवी की आज़ पर सकते हैं, जोबी बेजीन है वो आपने वोज कर सकते हैं, इसमें चयाप सिकनर डाल दिया है, गाजर और टेयाज जाल देते हैं इसमें अलग अलग इसको पकाने की ज़रुवत नहीं है हम एज में भी इस इल्ट लगते हैं अभी प्रीम रहा देते हैं और अच्छे से रजीस को बॉइल कर लेते हैं प्राइज ही कर लेते हैं अच्छा इसका खुश्पू हता है और ठाने में भी बहुत अच्छा लगता है अगर प्राइज रहे रेजिस्टे जबके हम इसको बॉइल पर लेते हैं इसमें हमें नमक डाल रहा है नमक स्वाधन साथ नमक डाल करते हैं अगर आपने नमक डिया हो तो तो रहा है नमक का आपको घ्यान रखना है अच्छे से पका लेते हैं दो मिनिट हो गया है हमारा इसको रहा है तो रहा है रहा है इसको पकाने की ज़िए तो कि हमेरे बहुत कारे बगी है इसमें हमादी चल्दी डाल देते हैं अख फल्दी बाल दे आर दिया हमें उसको अखेंगे उसको अच्छे चल्दी डाल देखेंगे वार दो मिनिट हो गया है इसको हम अभी बॉय को होगी है तोरह का भी हम इसको राइब रचर लेते हैं तो हम इसको तोरह को बढ़ा दिया हो और इसको तोरह बेशने देते हैं और दोमें अच्छे के इसको पीला करें इए निस्ट करेंगे किया है है तो चोट और रेख ड़िया दियो जाएगा तो करा जुदा या जुदन का आज जाएगा ऊछी तो हमें कि या र और इसको अच्छे से मिस्क कर लेकों, मिस्क कर लेकों और राइस को भी फोरा देश राइस कर लेकों, तो इसको कुछो और बढ़्यार आने लगती हैं, तो इसको राइस में कलर आजाना चाहिए इसका, देखिए, वेच पुलाव बखारा बने के अल्मोस्ट कैयार है, अभी जो हमारा सीक्ट इंग्रियां पारेस में, वो डाल देते हैं, रोज वाटर डाल देते हैं, मैंने जिसमें आपके पुलाव दिया है, इसकी साथ के मैंने 3 तेबल स्पूल रोज वाटर और केवर वाटर यार्या इसके जो खुश्बू आने लगती है, आप इसको बनाईए और इसके बाद मुझे कमेंट करके बताईए, कि जो खुश्बू आई है और जो स्वाद आया है इसमें, वो कैसा है, आपको इसको थोड़ा देर हिला के 3-4 मिनिट ढखके रग देना है, और कोशिश जब आप सर्फ कर रहे हो, तभी उसका ढखकन खोले, बार-बार इसको ना खोले, क्योंकि जो आपने रोज वाटर और केवरा वाटर दिया है, उसका जो खुश्बू है, बाकी लोग नहीं खाएंगे, दूसरा कुछ सिर्फ उलाओ ही चाल देर जाएंगे, चलिए हम इसको सर्फ कर लेते हैं अभी झुश झाल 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 झ झाल झाल यह हमारा वेच पुलाव बहारा बनके तयार है इसकी खुश्बू पूरे घर में फैल गई है और सब मुझे पूछ रहे हैं मैंने आज क्या बनाया है आप इसको ट्राइ कीजिए बनाए अगर आपके फैमिली में नहीं पूछा कि आप क्या बना रहे हो फिर मुझे बताईए इसको जरूर कीजिएगा कमेंट करके हमें बताईए कैसा लगा आपको यह कैसा बना आपका यह और लाइक करना शेयर करना मत भूलियेगा सब्स्क्राइब फ्लीज प्लीज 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 कीजिएगा थैंक यू सो माई पॉबबबाय टेक कैर इस इस सिचिसमित आप can just make and eat.